So hello everyone, how are you all guys? I hope that we are live over here right now. जल्दी से मैंने बता दीजिए कि हम लोग यहाँ पर लाइव आ चुके हैं या नहीं। Yes, sorry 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 everyone, I have to keep you waited for 2-3 minutes, but yes we are live over here right now and let the magic begin everyone. ठीक है, तो आज बच्चा पार्टी हम लोगों को क्या करना है, कहा है आज हम लोगों को यहाँ पर चैप्टर नंबर 1 ऑफ BCK के सारे एमसीक्यूज को हम लोग को अभी यहाँ पर कवर करना है। ठीक है, चैप्टर नंबर 1 BCK के सारे एमसीक्यूज कवर करना है। तो are you ready? Yes, are you ready guys? यहां पर मैं देख पा रहा हूं यार, मतलब जोश चाहिए क्लास में, जोश, ठीक है, पूरा माहौल बनना चाहिए, पूरा माहौल बनना चाहिए, ठीक है। Okay, that's amazing, that's amazing, that's amazing, बहुत अच्छा लग रहा है हमें देखकर यहाँ पर। ओके, ऑसम बेटा, ऑसम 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 ऑसम। तो चलिए फटाफट से शुरुआत करते हैं। कल हम लोगों ने क्या कंप्लीट किया था? कल हम लोगों ने क्या कंप्लीट किया था? Let me tell you that, let me tell you that, कहाँ पे गया? ओके, कल हम लोगों ने business economics का चैप्टर नंबर 1 कंप्लीट किया था, जहां पर हम लोगों ने यूनिट 1 एंड यूनिट 2 को कंप्लीट किया था, जहां पर हम लोगों ने 46 एमसीक्यूज कर लिए थे ऑलरेडी। ठीक है, तो कल एपिसोड नंबर 1 था। जो बच्चे आज नए हैं उनको कह देता हूँ आज ये वेब सीरीज का एपिसोड नंबर 2 है, जहां पर BCK के सारे के सारे एमसीक्यूज हम लोग खत्म करने वाले हैं। Are you ready everyone? Are you ready everyone? Come on everyone, please tell me guys. ठीक है, और मुझसे ना ये वाले सवाल मत पूछना यार इंस्टाग्राम पर और इधर उधर, ठीक है। मुझे, मुझसे सवाल पूछा जा रहा था कि सर आपने जो वेब सीरीज शुरू की उसकी लिंक मिल नहीं रही है। अरे यार कम ऑन यार, लेटेस्ट लेक्चर कल ही लिया था और तुमको कल ही लिंक नहीं मिल रही थी। ये, ये एकदम ही, एकदम ही मतलब I would say that कि ये सवाल ही नहीं होता है, ठीक है, ये तो बिल्कुल सवाल ही नहीं है भाई, ठीक है। यस, तो यार थोड़ी सी तो मेहनत कर लो यार, मतलब अभी तुमको मतलब मैं लेक्चर लगा कर दूं क्या मतलब? हाँ नहीं नहीं बता दो भाई, तुम्हारे घर अगर तुमको लेक्चर लगा कर देता हूं मैं अभी, ठीक है। कौन सी लिंक है यार लेटेस्ट, मतलब कल हुआ और वो भी तुमको लिंक नहीं मिल रही है। तो ऐसा, ऐसा नहीं करना है, थोड़े से कष्ट उठाने हैं जिंदगी में, ठीक है, थोड़े से कष्ट उठाने हैं जिंदगी में। चलिए शुरुआत करते हैं, शुरुआत करते हैं। हम लोग यहाँ पर सारे एमसीक्यूज को खत्म करने वाले हैं बच्चों पार्टी, सारे के सारे एमसीक्यूज को खत्म करने वाले हैं, ठीक है। जितने भी एमसीक्यूज हैं, जितने भी एमसीक्यूज है, जितने भी एमसीक्यूज है, सारे के सारे खत्म हो गए आज, यही के यही, ठीक है। उसके अलावा हम लोग आज जाएंगे नहीं यहाँ से।
अरे भाई कहां पर है, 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 कहां पर है? हो गया, हो गया, आएगा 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 भाई साहब। यस, ये रहा, ये रहा यहां पर। चलिए, सो एक बार, एक बार मैं कुछ बोलूंगा, ठीक है, और फिर उसके साथ शुरू करेंगे, ठीक है। तुम्हें पता है मैं क्या बोलने वाला हूं, तुम्हें पता है मैं क्या बोलने वाला हूं। Okay, so let's get started. MCQ बाबा की, yes, come on everyone, MCQ बाबा की, yes, okay, awesome. So let's get started बच्चा पार्टी। यह है तुम्हारे सामने पहला सवाल, यह है तुम्हारे सामने पहला सवाल ओवर here. आप लोगों को यहां पर, अरे ये बचपन का सवाल है यार, जोड़ा लावा, ठीक है, match the, match the pairs, match the pairs अपने को करने का है। ये बचपन का सवाल है, मतलब क्या ही तो है इसमें। एम्प्लॉयमेंट में क्या होता है? एम्प्लॉयमेंट में वेजेस एंड सैलरीज होता है, एम्प्लॉयमेंट में वेजेस एंड सैलरीज होता है, यस। प्रोफेशन में क्या होता है? प्रोफेशन में फीस होता है, बोलो फीस होता है, ठीक है, यस। बिजनेस में क्या होता है? बिजनेस में प्रॉफिट होता है, प्रॉफिट, बिजनेस में प्रॉफिट होता है, प्रॉफिट, ठीक है। लेंडिंग में क्या होगा? लेंडिंग में इंटरेस्ट होने वाला है एंड यहां पर रेंटल में रेंट होने वाला है। That's it guys, that's it, this is so simple, right, this is so simple यार। ऐसा, ऐसा भी सवाल आएगा सर, आएगा सर, कुछ भी बोलता है, अरे बेटा icai ने दिया है ना, ऐसा भी सवाल आ सकता है, इतना आसान सवाल आ सकता है बच्चा पार्टी, इतना आसान सवाल आ सकता है, ठीक है। तो यहां पर देखिए ऐसा दिया जाएगा तुमको, बच्चों को ये समझता ही नहीं है सर ये क्या है सर, ऐसा कभी आप पढ़ा है नहीं। अरे बेटा क्या नहीं, फर्स्ट का आंसर ए है, सेकंड का आंसर ए है, ऐसा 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 दिया गया है, तो ठीक है, तो अपना सही आंसर ये था। बच्चों को ये समझता ही नहीं है सर ये क्या है, मेरे को बहुत डिफिकल्ट लग रहा है सर, कुछ समझ नहीं आ रहा है क्या करे। अरे नहीं बेटा, पहले तुम लोग, पहले तुम लोग तुम्हारे हिसाब से ऊपर के ऊपर सब कुछ ये खत्म कर दो, सॉल्व कर दो, ठीक है। फिर तुम देखना वन का बी है, सेकंड का ई है, तो देखना वन का बी है, सेकंड का ई है, ठीक है। फिर देखना थर्ड का ए है, थर्ड का ए है, फोर्थ का डी एंड फिफ्थ का सी, फोर्थ का डी एंड फिफ्थ का C. Absolutely amazing, absolutely amazing. Okay, अगला सवाल है आपके कंप्यूटर स्क्रीन के सामने बच्चा पार्टी, ध्यान दीजिएगा, एकदम अच्छे से समझने की कोशिश कीजिए। Which of the following statement distinguishes from the entrepreneurship?
ठीक है, ध्यान देना। Entrepreneurs are business owners too. All business owners are entrepreneurs too. Entrepreneurs seek out the new opportunities and pursue innovation and business ideas, and A and B both. What is the right answer over here? Guys and girls out there, please tell me the right answer. कोई भी चीटिंग नहीं करेगा, कोई भी चीटिंग नहीं करेगा। एब्सोल्युटली अमेजिंग, सारे बच्चे यहाँ पर सी आंसर दे रहे हैं, बिल्कुल सही जवाब। You are absolutely right over here. ऐसा होता ही नहीं है कि all the entrepreneurs and business owners, no, it's not like that, ठीक है। तो आंसर सी है, बिजनेस ओनर जो होते हैं, एंटरप्रेन्योर्स जो होते हैं, वो हमेशा न्यू अपॉर्चुनिटीज को ढूंढते रहते हैं, ढूंढते रहते हैं कहां पर और पैसा कमाया जा सकता है, ठीक है, और क्या नया शुरू करें, ठीक है। हमेशा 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 they are seeking the new opportunities. Which of the following statement does not comprise business activity? बेटा इस पर बहुत सारे सवाल आते हैं, बहुत सारे सवाल तुमको चैप्टर नंबर 1 में इसी पर आएंगे कि क्या बिजनेस एक्टिविटी है और क्या बिजनेस एक्टिविटी नहीं है, क्या बिजनेस एक्टिविटी है और क्या बिजनेस एक्टिविटी नहीं है। इस पर बहुत सारे सवाल आते हैं, इसलिए इसको 5 स्टार करेंगे। Sale of old furniture by the household for profit, carpenter making furniture for sale in the local market, steel furniture industry, domestic appliance industry. So guys please tell me the right answer. बताइए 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 बच्चा फाड़ी, मजा आ रहा है तो लाइक कीजिए, कंजूसी ना करिए। अगर तुम लोग कंजूसी करोगे तो भगवान भी देख रहा है, भगवान भी तुमको एग्जाम में कंजूसी से मार्क्स देगा, ठीक है, ध्यान दीजिए। Okay, A is the right answer, बिल्कुल सही जवाब, A is the right answer. लेकिन बहुत सारे बच्चे गलत हो जाते हैं यहाँ पर, और बच्चे गलत क्यों होते हैं मैं आपको बताता हूँ। बच्चे क्या कहते हैं, सर यहाँ पर तो प्रॉफिट लिखा है तो फिर सर ये बिजनेस रहेगा। मुझे बता भाई, तू तेरे घर का फर्नीचर बेचता है, हाँ, क्या नाम है इसका, क्या नाम है इसका, आ, सहाना, सहाना प्रभु, ठीक है। मुझे बताओ, तुम तुम्हारे घर का फर्नीचर बेचते हो, वो कभी तो भी बेचोगे ना। तुमने वो फर्नीचर लिया था, उसको 5-10 साल हो गए, फिर तुमने बेचा, तुम्हारा थोड़ा सा प्रॉफिट हो गया उसमें, तो इसका मतलब ये नहीं ना कि तुम्हारा वो धंधा है, रोज तुम बिजनेस बेचते हो, ए, रोज तुम फर्नीचर बेचते हो। It's not like that, it's not like that, right. तो यहाँ पर A is going to be the right answer. Sale of old furniture by household for profit, ये तो तुक्के में प्रॉफिट हो गया तुम्हारा, तुमको अच्छा भाव मिल गया, ठीक है। But it is not your business, it's not your business, right? Yes. Which of the following is not an economic objective of the firm? Sales growth, obviously. Obviously, let us take an example of Ranveer Singh. तो रणवीर सिंह तो हमेशा समझेगा ना कि भाई मेरा सेल्स ग्रोथ होना चाहिए, हाँ। Improvement of the market share, अपना मार्केट शेयर इंक्रीज होना चाहिए, yes. Profit and return on investment, obviously. तो यार ये तो इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव है, तो अपने को बोल रहा है not an economic objective, conservation of natural resources.
ये तुम्हारा इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव में नहीं आता, ये तुम्हारा सोशल ऑब्जेक्टिव्स में आएगा, ठीक है, सोशल ऑब्जेक्टिव्स में आएगा, एनवायरमेंटल ऑब्जेक्टिव्स में आएगा, ठीक है, लेकिन ये इको में नहीं आता है। इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव में मतलब तुम यहाँ, यहाँ पर ग्रोथ की बात कर रहे हो, प्रॉफिट की बात कर रहे हो, ठीक है, तो यहाँ पर ये होगा तुम्हारा कंजर्वेशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेस। जी हाँ, देखो यार कितने कितने आसान सवाल है, कितने आसान सवाल है, ठीक है, यस, मतलब आज हम लोग ऐसा, ऐसा फर्स्ट वाला चैप्टर ऐसा खत्म कर देंगे, ठीक है, totally totally right. Trading implies buying for purposes of selling. Up, applying this criterion, tell which of the following activities would not qualify as trading. Not qualify as trading. Business activity, trading, economic, non-economic, ऐसे टाइप पर बहुत सारे सवाल हैं, ऐसे टाइप पर बहुत सारे सवाल हैं, ठीक है। So purchase of the goods in bulk quantity from the manufacturer and sell in the smaller quantities to the retailers, buying from the wholesaler and selling to the consumers, buying from the retailer for self-consumption and purchase of raw material from suppliers for further processing in factory. Which of the following would not qualify as trading? ठीक है, हम लोग गए धारावी से माल लेकर आ गए, बहुत सस्ते में लेकर आ गए और हम लोग यहाँ पर हमारे यहाँ पर बेच रहे हैं। मैन्युफैक्चरर से लेकर आ गए, हम लोग डिस्ट्रीब्यूटर है और यहाँ पर बेच रहे हैं, लेकिन हम लोग मार्केट में गए और वो खुद के कंजम्पशन के लिए है तो वो ट्रेडिंग नहीं कहलाया जाएगा ना, खुद के कंजम्पशन के लिए ट्रेडिंग नहीं कहलाया जाएगा ना। So answer is C, buying from the retailer for the self consumption, for the self consumption. So it is not regarded as trading, it is not regarded as trading. बच्चा पार्टी ध्यान देना, यहाँ पर अपना रिवीजन भी कर रहे हैं, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी भी कर रहे हैं हम लोग यहाँ पर, ठीक है। बिजनेस एक्टिविटी क्या है, बिजनेस एक्टिविटी क्या नहीं है, इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या है, इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या नहीं है, ट्रेडिंग क्या है, ट्रेडिंग क्या नहीं है। तो आप लोगों को ध्यान रखना होगा ये सारे सर्कमस्टेंसेस, क्योंकि एक नया सर्कमस्टेंसेस भी आया तो तुम लोग यहां पर कंक्लूड तुम लोगों को करते आना चाहिए, ठीक है। Yes. Which of the following occupation require rendering of the services based upon the specialized knowledge and membership of an accreditation and assessment body? क्या बोल रहा है ये? Occupation requires the rendering of the services based on the specialized knowledge. Specialized knowledge. यहां पर हम लोग तुमको कहना चाहते हैं, रिया खंडेलवाल जी जो है, फॉर एग्जाम्पल रिया खंडेलवाल के पप्पा डॉक्टर हैं, ठीक है, रिया खंडेलवाल ने लेकिन बचपन से, बचपन से ऑपरेशंस वगैरह देखे हैं। रिया खंडेलवाल कहती है कि पप्पा आपको जाना है बाहर, आप जाओ, ठीक है, आपको यात्रा पे जाना है एक हफ्ते के लिए, आप जाओ, मैं ऑपरेशन करूंगी, ठीक है, मैं ऑपरेशन करूंगी, मैंने बचपन से देखा है आपको ऑपरेशन करते समय, मैं ऑपरेशन करूंगी, ठीक है। No Riya, you can not do this यार, मजाक चल रहा है यहाँ पर। स्पेशलाइज्ड नॉलेज, तुम्हारे पास वो डिग्री वगैरह सब कुछ होनी चाहिए, स्पेशलाइज्ड नॉलेज तो प्रोफेशन है, वो क्या है, प्रोफेशन। वाह रिया वाह, मतलब क्या है, मजाक कर रहे हो तुम हमारे साथ? हाँ नहीं नहीं नहीं, बताओ हमको, मजाक कर रहे हो तुम हमारे साथ, कितनी गलत बात है ये, ऑपरेशन करोगे? हाँ, अगर मेरे को कोई प्रॉब्लम आया पप्पा तो मैं आपको वीडियो कॉल कर दूंगी, आप मुझे गाइड करते रहना, ठीक है। हाँ थोड़ा सा इधर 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 काटना है, थोड़ा इधर, तो, तो ऐसे नहीं कर सकते, ठीक है, थोड़ा सा इधर, ठीक है, ओके, बहुत गलत बात है। तो स्पेशलाइज्ड नॉलेज प्रोफेशन होता है, प्रोफेशन, ठीक है, profession. Are you getting it? Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं। The occupation in which the people work for others and get remunerated, remunerated मतलब यहां पर हम कहना चाहते हैं स्वीटी, स्वीटी सिंह जो है वो इंफोसिस में जा रही है जॉब के लिए, और स्वीटी को हमेशा हर महीना में कुछ पैसा मिलता है, तो वो क्या है, वो क्या है, वो क्या है, वो क्या है, एम्प्लॉयमेंट है ना भैया, एम्प्लॉयमेंट, ठीक है, यस, स्वीटी, स्वीटी सिंह, ठीक है, तो स्वीटी यहां पर इंफोसिस में जा रही है और उसको हर महीना में कुछ तो सैलरी मिल रहा है। She is getting remunerated for the work that she is doing, it is known as employment, it is known as employment. Okay, amazing. अरे यार ये क्या मजाक है, मतलब ये चैप्टर है क्या मजाक है, कितना सिंपल है यार सब कुछ भाई, सब कुछ कितना सिंपल है। हाँ, चैप्टर है या मजाक है? Which of the following statement describe the best joint Hindu, Hindu undivided family business? It is a form of business particular to the recognized as in, uh, as such in India. Every family business in fact is a HUF. ए क्या मजाक कर रहा है भाई, every family business is a HUF business बोल रहा है। No, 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 ऐसा नहीं है, ठीक है। In HUF businesses there is a family involvement in the business. ये भी सही लग रहा है, पहला वाला भी सही लग रहा है, तो डी आंसर है, आइदर ए और सी। अरे भैया ये इंडिया में ही ऐसा टाइप का बिजनेस है, तो ए भी सही है और सी भी सही है, ए भी सही है और सी भी सही है, ठीक है। It is a form of the business particular to and recognized as in India. India में ही रिकॉग्नाइज होता है और कहीं पर भी नहीं है। And in HUF business obviously HUF में फैमिली इन्वॉल्वमेंट होता है, घर के ही लोग सारे काम करते हैं उसमें, जी हाँ सारे घर के ही लोग काम करते हैं। So D is the right answer, D is the right. आज काहे कंजूसी कर रहे हो बे? हाँ लाइक वाइक नहीं कर रहे हो तुम लोग, क्या मतलब कंजूसी? मैं कर, मैं करूँ मतलब कंजूसी? फिर मैं दिल खोलकर पढ़ा रहा हूं, मतलब तुम लोग कंजूसी पे कंजूसी किए जा रहे हो भाई, गलत बात है भाई, गलत बात है। नहीं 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 नहीं, धर्मवीर कौर बताइए इन बच्चों को यार, कितना मन लगाकर पढ़ाते हैं हम, हाँ मजाक हो रहा है यहां पर, ठीक है। अटेंडेंस अटेंडेंस लगाओ भाई, क्या कर रहे हो? Yes sir, your favourite student Krishna, Krishna भी यहां पर, कृष्णा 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 बोलो बेटा कृष्णा, ठीक है, यस। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। Sustainable development business implies, sustainable development, consistent economic performance, attention to social problems and harmony with the nature. तो sustainable development all of the above, ये हार्मनी विद द नेचर भी रखता है, सोशल प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व करता है, इकोनॉमिक परफॉर्मेंस को भी देखता है। मतलब ये क्या बोलता है, पैसा भी कमाओ और इकोलॉजी का भी ध्यान रखो, एनवायरमेंट का भी ध्यान रखो, एवरीवेयर एवरीवेयर। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट, कोई भी कंपनी का मिशन स्टेटमेंट विजन देख लो, उसमें लिखा होता है कि हम लोगों को बहुत बड़ा बनने का है, लेकिन हम लोग प्रॉफिट भी कमाएंगे, लेकिन हम लोग सस्टेनेबल डेवलपमेंट करेंगे, सस्टेनेबल डेवलपमेंट करेंगे। किसी भी कंपनी का तुम लोग मिशन स्टेटमेंट विजन स्टेटमेंट उठाकर देखो, वहां पर लिखा होगा का सस्टेनेबल डेवलपमेंट। ये वाला सवाल MCQ में आ सकता है बेटा, बहुत ही फेवरेट सवाल है ये, मेरा पर्सनल फेवरेट सवाल है सस्टेनेबल डेवलपमेंट का, ठीक है। यस, इंस्टीट्यूट का भी फेवरेट है, मेरा भी फेवरेट है, ठीक है। Which of the following statement characterizes the best non-economic activity? मैंने क्या बोला था, इस चैप्टर से economic activity and non economic activity पे बहुत सारे सवाल आ सकते हैं, तो मैं यहां पर 3 स्टार इसको कर रहा हूं, ठीक है। Yes, non-economic activity do not require any investment of resources. These activity do not entail any operational cost. These activities are undertaken by the aesthetics and the underlying purpose of this activity is not earning of a livelihood, uh, but social, psychological and spiritual satisfaction. बताइए बच्चा party, which of the following, which of the following characteristics the best non-economic activity? बताइए। D, the underlying purpose of this activity is not earning of a livelihood but social, psychological and spiritual satisfaction. जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, ठीक है। So D is the right answer for this question guys. Getting? आगे बढ़े, एक मिनट देना बच्चा पार्टी मुझे, जस्ट सेकंड। ओके चलिए आगे बढ़ते हैं। The Indian Companies Act provides for the registration of, Indian Companies Act provides for the registration of, private company में रजिस्ट्रेशन मैंडेटरी है, पब्लिक कंपनी में रजिस्ट्रेशन मैंडेटरी है, कंपनीज एक्ट में वन पर्सन कंपनी भी आता है, one person company, small company, dormant company, ये प्राइवेट पब्लिक सब आते हैं, इसलिए all of the above answer होगा। जी हाँ, all of the above answer होगा, all of the above answer होने वाला है, ठीक है। Got it, got it, got it, got it, yes. Find out the incorrect statement. Incorrect, देखो यार मैं इतना अच्छा सिखाता हूं, हाँ इतना अच्छा सिखाता हूं, मैं सारी सही सही बातें तुमको बताता हूं, करेक्ट करेक्ट, और इंस्टीट्यूट तुमको सारी इनकरेक्ट इनकरेक्ट बातें पूछती है। नहीं मतलब क्या हो रहा है, मतलब मजाक हो रहा है। मैं सारी सही सही बातें सिखाता हूं तुमको। कल भी क्या है, which of the following is not a micro economic, which of the following is not a micro economics, which of the following is not a business economics. अरे क्या not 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 not, क्या इनकरेक्ट इनकरेक्ट इनकरेक्ट, क्या मजाक लगा कर रखा है, नहीं। यस, तो यहां पर देखिए, sole proprietor is the business unit having unlimited liability, बराबर। Limited liability partnership may firm may be constituted HUF business may be formed by the group of the people who do not belong to family and Hindu include Buddhist, Jain and Sikh families. तो HUF may be formed by the group of the people who does not belong the family. ऐसे थोड़ी ना होता है, हाँ ऐसा थोड़ी ना होता है। HUF में क्या होता है, ऐसे थोड़ी ना होता है, घर के ही लोग करते हैं वहां पर, हाँ हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, क्या मजाक हो रहा है। फिर उसका डेफिनेशन का मतलब ही क्या रहेगा हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का? अगर वो फ्रेंड्स फ्रेंड्स मिलकर शुरू करेंगे तो उसको HUF थोड़ी ना कह सकते हैं, राइट? यस, ओके, चलिए आगे बढ़ता है। देखो फिर से, which of the following is incorrect. अरे क्या मजाक लगा कर रखा है यार, incorrect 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 incorrect. हाँ मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा है इनका क्या चल रहा है। नहीं, economic activities are driven by profitability, correct. Economic activity are guided by the self interest, correct. Non economic activity are driven by emotional and sentimental for, correct. Non economic activity are not at all important in life. अरे भाई कितना इंपॉर्टेंट होता है नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी भी, फीलिंग्स वीलिंग्स कुछ है कि नहीं? हाँ, non economic activity are not at all important in life, ऐसे बोलकर कैसे चलेगा? तुमको सोशल वेलफेयर देखना पड़ेगा, लोगों को मदद करनी पड़ेगी, पीपल का सोचना पड़ेगा, प्लानिट का सोचना पड़ेगा, इकोलॉजी का सोचना पड़ेगा, फीलिंग वीलिंग कुछ है कि नहीं है? हाँ हाँ, तो यहां पर D is the right answer. ये भी एक सवाल बेटा बहुत ही फेमस है जो जनरली आ सकता है एग्जाम में, ठीक है, जनरली आ सकता है। बच्चा यहां पर कंफ्यूज हो जाता है, मुझे मतलब पता नहीं कि बच्चा क्यों कंफ्यूज होता है। कितना तो आसान है ये, कितना तो आसान है। बच्चा है ना ये इनकरेक्ट नहीं पढ़ता है, बच्चा यहां पर करेक्ट पढ़ता है, और करेक्ट पढ़ने के कारण बच्चा यहां पर गलती करता है और कुछ तो भी भलता ही लिख देता है, ठीक है। यस, चलिए ओके, चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए। ऑसम ऑसम ऑसम। चलिए गाइस, हाँ, which of the following is not considered as economic activity? अरे भैया saving and investment is and is an economic activity, production consumption economic activity, service of chartered accountant economic activity, providing free medical aid by the doctor it is not an economic activity. यार ये फ्री में दे रहा है, फ्री में दे रहा है। देखो यार सेविंग्स एंड इन्वेस्टमेंट में हम लोग पैसा इन्वेस्ट करते हैं, उसका बदले में हम लोग को कुछ ना कुछ रिटर्न मिलता है। प्रोडक्शन एंड कंजम्पशन, प्रोडक्शन में हम लोग कुछ तो सप्लाई कर रहे हैं, उसके बदले में हम लोग जब बेचेंगे तो हमको कुछ मिलेगा। कंजम्पशन, कंजम्पशन में हम लोग जब कंज्यूम कर रहे हैं तो हम लोग किसी को पैसा दे रहे हैं, ठीक है। Service of a chartered accountant, chartered accountant जब सर्विस दे रहा है तो वो ऑडिट फीस ले रहा है, लेकिन यहां पर फ्री में ये कर रहा है तो that is not an economic activity. Yes, फिर से यहां पर नॉट पर सवाल पूछा गया है, इनका नॉट नॉट पर बहुत ज्यादा फोकस है बच्चा बेटी, ध्यान रखना, क्वेश्चन को ठीक से पढ़ना। नॉट नॉट पर बहुत ज्यादा फोकस है इनका, और इनका इनकरेक्ट पर भी बहुत फोकस है, ठीक है। यस, ऐसा इंटरप्रिटेशन हम लोग यहां पर रोज देखने वाले हैं, तो इंटरप्रिटेशन हमको समझ में आ गया इस 15-20 दिन में भैया हम लोग next level हो जाएंगे, क्योंकि उसके बाद हमारे पास पूरा नवंबर का महीना होगा।
पूरा नवंबर का महीना होगा, मतलब हम लोग नेक्स्ट लेवल फोड़ने वाले हैं, नेक्स्ट लेवल, ठीक है। Yes, maximum number of the members in the private company. अरे भैया हमको जरूरत नहीं है, हमको जरूरत नहीं है ऑप्शंस की, डायरेक्टली हम लोग बोल देंगे 200, 200, 200, 200, ठीक है। यस, हमको जरूरत ही नहीं है भाई, हमको जरूरत ही नहीं है, ठीक है, ऑप्शंस की। Which of the following is incorrect? अरे यार सारे क्वेश्चन इनकरेक्ट पे पूछे गए, मतलब मजाक हो रहा है। Private company has minimum 2 and maximum 200 members, बराबर। Public company has minimum 7 and maximum no limit, बराबर। Private company shares are freely traded on the stock exchange, no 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 no, public company के फ्रीली ट्रेडेबल होते हैं, प्राइवेट कंपनी के there is a restriction on the transfer of the share. मैंने जो टेबल बनाया था जो प्राइवेट एंड पब्लिक का तुमको बताया था, वहां पर ये पॉइंट था, मैंने वहां पर बाजू में MCQ भी लिखा था अगर तुमको याद होगा तो, ठीक है। तो यहां पर हमको पूरे ऑप्शंस पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, ठीक है। Companies act 2013 provides there may be constitution of the one person company, बिल्कुल सही है। तो यहां पर बच्चा party this is incorrect, C is incorrect, ठीक है। यस यस, मतलब बच्चा पार्टी तुम लोगों को सही क्या है ये तो जानना ही है, गलत क्या है वो भी जानना है तुमको, ठीक है। यहां पर सब गलत गलत पे सवाल पूछे गए। देखो अगला फिर से क्या है, इनकरेक्ट, मैं कुछ नहीं बोल रहा अभी, ठीक है, फिर से incorrect. Which of the following is incorrect in reference of partnership? Contractual ownership of the business, liability of the partner is limited to the extent of one's share capital. अरे भैया बिल्कुल भी नहीं, ये गलत है, ये गलत है। तुम लोगों को अगर मेरी कहानी याद रहेगी, तुम लोगों को अगर मेरी कहानी याद रहेगी तो मैंने तुमको बोला था जो दो मित्र थे जो बिजनेस कर रहे थे, दो मित्र थे जो बिजनेस कर रहे थे, और वो बिजनेस जब कर रहे थे तो क्या हो गया था उनके साथ, नहीं बताओ हमका क्या हुआ था उनके साथ। अरे भैया वो दूसरे ने जो बोला था कि लोन लेने का है और उसने बहुत सारे लोन ले लिया था, और पहले वाला पार्टनर बोल रहा था कि नहीं लेने का है, तो फिर बाद में वो क्या बोला कि जब तुम प्रॉफिट में हिस्सा ले रहे थे तो अभी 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 लॉसेस में भी हिस्सा लेना पड़ेगा, jointly and severally, jointly and severally unlimited, ठीक है। घर पर आकर फर्नीचर भी बेच कर जाएंगे, हाँ यस, तो ये गलत है, आगे का पढ़ने की जरूरत भी नहीं है, इतना श्योरिटी है, इतना श्योरिटी है, ठीक है, इतना श्योरिटी है। Yes okay, find the odd man out, ध्यान देना बच्चा पार्टी, क्या पूछा है, ऑड मैन आउट। ये सारे बचपन के सवाल है यार, मतलब match the following, odd man out, क्या है, अरे हो क्या रहा है, इतना इजी चैप्टर ca foundation में और सवाल आते हैं इस पर से, हाँ सवाल आते हैं। ये, ये सब कुछ तुम्हारे इलेवेंथ ट्वेल्थ का कंपाइलेशन है, इसमें इलेवेंथ और ट्वेल्थ में जो तुमने पढ़ा था ना उसका ही कंपाइलेशन है, ठीक है। यस, A partnership may be formed to carry on any trade, profession, social enterprise, employment नहीं भाई, एम्प्लॉयमेंट नहीं, ठीक है। So B is the right answer. ओ भाई कौन है ये डी वाले? यहां पर बच्चे गलत हो गए। देखो देखो देखो, यहां पर जहां पर गलतियां हो रही है वहां पर मार्क कर रखो, मार्क करके रखो बाजू में ब्रो। जिसकी भी गलतियां हो रही है वो लोग कृपया मार्क करके रखिए, वो लोग कृपया मार्क करके रखिए बेटा, ठीक है। A partnership firm may be formed to carry on any trade, any profession, social enterprise, but not the employment. Employment थोड़ी ना होता है यार। एक्सीडेंट पॉइंट लिख दो वहां पर बाजू में, जिसकी भी गलती हुई है बाजू में लिखो, जिसकी भी गलती हुई है बाजू में लिखो, ठीक है। सर डी सोशल एंटरप्राइज नहीं बेटा, सोशल एंटरप्राइज नहीं है। B is the right answer, B is the right answer बेटा, ठीक है। तुम्हारी गलती हुई है, तुम उसको मार्क करके रखो। यस, चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। There can be partnership between natural person, artificial person, partnership firms and any combination of natural and artificial person. So there can be partnership between, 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 between. What is the right answer? बताइए। Come on, come on, come on everyone. Yes, बोलिए। सी सही जवाब, पक्का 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 सही जवाब। ऑसम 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 ऑसम। आगे बढ़े, आगे बढ़े बच्चा पाड़ी। Okay great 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 great, आगे बढ़ते हैं। HUF can comprise members of Hindu and Sikh, Jain family, Buddhist family. D is the right answer. Yes sir, समझा दो सोशल एंटरप्राइज वाला। अरे बेटा सोशल एंटरप्राइज पार्टनरशिप फर्म्स जो है वो सोशल एंटरप्राइज के लिए क्या काम नहीं कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं ना। पार्टनरशिप वहां पर बनती नहीं है क्या? बिल्कुल बनती है। एम्प्लॉयमेंट बेटा कहां पर होता है? जहां पर तुम काम कर रहे हो और वहां से तुमको पैसा मिल रहा है। ये पार्टनरशिप में थोड़ी ना एम्प्लॉयमेंट होगा। सिंपल है ना, सिंपल है ना। यस, यहां पर देखिए, तुम समझने की कोशिश करो। Can comprise the members of HUF can comprise members of, ये करेक्ट है, ये करेक्ट है, ये करेक्ट है, ये ऑड मैन आउट है। तो यहां पर आपको इसको मार्क करना पड़ेगा, ठीक है। ये ऑड मैन आउट है। यहां पर क्या बोला है? Find the odd one out, find the odd one out. यहां पर होना चाहिए था HUF can not comprise the members of Muslim family, but यहां पर भले ही क्वेश्चन ऐसा है, हम लोगों को आंसर्स देखकर यहां पर समझना होगा।
होगा, ठीक है, क्योंकि, क्योंकि यहाँ पर तुम बहुत सारे लोगों की गलतियाँ हो सकती हैं। बच्चे क्या करते हैं, can comprise of members of Hindu and Sikh family, A को टिक करते हैं, बी सी डी पढ़ते ही नहीं है। तुम लोग को सारे ऑप्शंस पढ़ने पड़ेंगे। यहाँ पर डेफिनेटली एक्सीडेंट होने के चांसेस हैं, यहाँ पर डेफिनेटली, डेफिनेटली एक्सीडेंट होने के चांसेस है, ठीक है। Yes yes. The attribute of the profession does not include rendering of the specialized nature of services, certificate of service from the government, self-imposed code of conduct and all of the above. The attribute of a profession. बेटा प्रोफेशन में, प्रोफेशन में certificate of service from the government नहीं मिलता है, does not include. Again not पर सवाल है, अगेन नॉट पर सवाल है यार। जब तुम icai का ये कर रहे हो तो तुमको icai का सर्टिफिकेट मिलेगा, जब तुम डॉक्टरी कर रहे हो तो डॉक्टरी का सर्टिफिकेट मिलेगा, ठीक है। तो वहाँ पर कोई सर्टिफिकेट फ्रॉम द गवर्नमेंट नहीं मिलता है तुमको, उस पर्टिकुलर तुम्हारे इंस्टीट्यूट का सर्टिफिकेट मिलता है, ठीक है। Yes. In which form of the business do the owners have obligation to pay off liabilities from the personal wealth as well as, as well if the business money and the assets are not enough? So pri-, private, public, HUF, LLP. बताओ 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 बताओ, what's the right answer over here? बताओ बच्चा पाड़ी। Yes, everyone. C. So बिल्कुल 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 सही जवाब। HUF में, HUF में यहां पर obligation to pay off the liability from the personal wealth as well. Yes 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 yes, बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब। क्या पूछ रहे हैं यहां पर? What are the two animals, two animals in the stock market? अरे इसका तो मतलब गलत हो ही नहीं सकता है। एक बच्चे ने यहां पर क्या लिखा था पता है? Lion and deer. एक बच्चे ने यहां पर क्या लिखा था? Lion and deer. जब मैंने क्विज ली थी, ठीक है, मैंने जब क्विज लिया था एक बार, बच्चा लिख रहा है लायन एंड डियर। मैंने बोला भाई तूने कब लायन एंड डियर देखा भाई? स्टॉक मार्केट के बाहर बुल होता है या फिर बियर होता है, नहीं तूने कहां पर लायन एंड डियर देखे? नहीं सर मेरा फेवरेट है। तेरा फेवरेट नहीं पूछा है किसी ने, ठीक है, तेरा फेवरेट नहीं पूछा। बुल एंड बियर ये किसी को भी पता है यार। काउ एंड शिप, सर मेरे को गाय बहुत पसंद है, सर मेरे को गाय बहुत पसंद है सर। अरे भाई तेरे को गाय पसंद है तो हम क्या करें? हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं। We can classify all similar business relating to particular activity. We can classify similar business relating to particular activity as business, companies, uh, organizations, industry. बताइए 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 बताइए।
Industry, yes. जब बहुत सारी फर्म्स मिल जाती है सिमिलर टाइप की तो उसको अपन इंडस्ट्री कहते हैं। टाटा स्टील, जेएसडब्ल्यू स्टील, ये स्टील, वो स्टील, जिंदाल स्टील, तो सारी स्टील इंडस्ट्री जब मिल जाएगी तो उसको क्या बोलेंगे? इंडस्ट्री बोलेंगे। सारी स्टील फर्म्स जब मिलती है तो उसको इंडस्ट्री कहेंगे। तो similar businesses relating to particular activity, it is known as industry, it is known as industry. Getting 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 everyone? Okay, तो बच्चा पार्टी आज यहां पर जो कोई भी एकदम अच्छे से सब कुछ करेगा उसको हम देंगे कैडबरी बेटा, ठीक है, उसको हम लोग कैडबरी देंगे आज। तो बच्चा पार्टी एकदम अच्छे से ध्यान दीजिए, ठीक है, यस, अच्छे से ध्यान दीजिए, अच्छे से ध्यान दीजिए। और चाहिए कैडबरी, ये देखना, अगर जो कोई भी जीतेगा उसको हम लोग और कैडबरी देंगे, ठीक है, और कैडबरी देंगे। यस, हमारे पास बहुत चॉकलेट्स हैं, बहुत चॉकलेट्स हैं, और चॉकलेट्स देखना है, एक सेकेंड, ये देखो, जो कोई भी जीतेगा आज उसको हम लोग और कैडबरी देंगे, ठीक है, और कैडबरी देंगे। हमारे पास बहुत सारे चॉकलेट्स होते हैं हमेशा, ठीक है, हमेशा। Yes, I am a chocolate lover यार, I am a chocolate lover. Yes, okay, चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके, चलिए चलिए चलिए। So guys and girls out there, which apex body of regulation oversees the govern-, governance of LLP? RBI, Ministry of Commerce and Industry, Ministry of Corporate Affairs, Ministry of Micro, Small, Medium Enterprise. बताइए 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 बच्चा party, what is the right answer for this question? कौन गवर्न करता है regulation of the governance of the LLP? The right answer is Ministry of Corporate Affairs. Ministry of Corporate Affairs. Ministry of Corporate Affairs, right, right, okay, amazing. आगे बढ़ते हैं। In recent news articles from around the world, there has been increasing trend of privatization of the companies to privatization of companies. Why is there such a trend? To save taxes, to save cost of compliance requirements, uh, to make personal wealth and to be more sustainable and socially aware. तो यहाँ पर प्राइवेटाइजेशन ज़्यादा हो रहा है, private, private companies, that is to save the cost of compliance requirement. The right answer over here is gonna be B, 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 right? Yes.
ओके, जोरदार, आगे बढ़ते हैं। Which of the following is not true? Not true about the LLP. Separate legal entity, correct है। Incorporation not mandatory. No, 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 no. हमको तो ऑप्शन पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। एलएलपी में तो, एलएलपी में तो मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन होता है, ठीक है। डेजिग्नेटेड पार्टनर्स होते हैं, hybrid form of the business organisation. जी हाँ भाई साहब, ऐसा तरीके से किया ना, इस तरीके से इस माफिक पढ़ाई करी हम लोगों ने कि हम लोग को यहां पर सारे ऑप्शंस पढ़ने की जरूरत भी नहीं है। ऐसा होना चाहिए तुम्हारा पढ़ाई जहां पर क्वेश्चन आते से ही चेहरे पे एक मुस्कान होनी चाहिए, स्माइल होनी चाहिए, smile. And you are like कि भाई क्या सवाल पूछ रहे हो यार, क्या सवाल पूछे जा रहे हो, थोड़ा आसान पूछे, थोड़ा सा डिफिकल्ट पूछिए। Which of the following statement cannot, अरे यार cannot, incorrect, not, does not include, सारे के सारे क्वेश्चन इसी पर है, ठीक है। यस, देखो, cannot be associated with business, revenue and profits are core to every business, correct. Only educated person can start a business. ओ हो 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 हो, इस पर देखो आप अभी समझिए कि जब मैं तुमको पढ़ा रहा था तब मैंने आपको क्या बोला था, पांचवी फेल इंसान भी बिजनेस कर सकता है, पांचवी फेल इंसान भी बिजनेस कर सकता है। तो बच्चा पार्टी, अगर तुम लोगों ने मेरे क्लास में एकदम अटेंटिव तरीके से पढ़ाई करी होगी और तुम लोगों ने हर एक चीज को सुना भी होगा, तो यहां पर तुम्हारे यहां पर रजिस्टर होगा। एजुकेटेड नहीं बेटा, नॉन एजुकेटेड भी पांचवी फेल भी बिजनेस कर सकता है। सर ने कहा था, सर ने कहा था पांचवी फेल भी बिजनेस कर सकता है। यस, आगे के पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, आगे का पढ़ने की जरूरत ही नहीं है ब्रो। हम लोगों ने मिनिमम बुक का इस्तेमाल किए, स्टोरी फॉर्म में पूरा चैप्टर किया था। प्लीज अगर तुम लोगों ने नहीं किया रहेगा तो देख लेना बेटा चैप्टर सारा सारा सारा, ठीक है। बहुत ही अमेजिंग तरीके से लॉजिकली सारे के सारे बिजनेस फॉर्म्स हम लोगों ने देखे थे, राइट। यस, चलिए, Dormant companies can be incorporated for which of the following purpose? Future projects के लिए holding the intellectual properties, future projects holding intellectual property, both A and B above, and only for creating a dummy company to bring the insignificant transaction. बेटा insignificant transaction को बुक करना it is not allowed, है? It is not allowed, ठीक है। डमी कंपनी क्रिएट नहीं करने के अपने को, ये लीगली नहीं है डमी कंपनी क्रिएट करना, इसके लिए करते हैं अपन, इसके लिए, ठीक है। फ्यूचर पर्पस के लिए holding intellectual properties, holding intellectual properties. Getting, getting everyone? चलिए ऑसम बच्चा पार्टी फटाफट से साढ़े तीन सौ लाइक कर दो यार, ज्यादा नहीं, साढ़े तीन सौ, ठीक है, साढ़े तीन सौ, थ्री फिफ्टी। ओके, Head of the Hindu family is called as father नहीं बेटा, कर्ता, फादर नहीं, कर्ता कर्ता कर्ता, ठीक है। Head of the family is known as कर्ता। बच्चा यहां पर जो पढ़ के जिंदगी भर जो पढ़ता नहीं है ना, वो क्या बोलता है, head of the family, head of the family father ही रहेगा, फादर ही रहेगा। या फिर बोलता है कि कुछ तो भी अलग लग रहा है, मिताक्षरा, चलो कर देते हैं मिताक्षरा। जो बच्चा कभी भी पढ़ता नहीं है, हाँ, जिंदगी में जिसने भी अगर बुक खोली नहीं है ना, तो वो क्या, हेड मतलब फादर, पप्पा, खत्म। ऐसा नहीं होता है, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। चलिए अब, अब फास्ट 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 करते हैं, ठीक है। अब फास्ट फास्ट करते हैं। चलिए इतना ही बचा है, फिर अपना हो गया बेटा, इतना ही बचा है। कौन सी, कौन सी, कौन सी इकोनॉमिक एक्टिविटी है और कौन सी नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी है, ये आपको बताना है। मैं ई लिखूंगा मतलब इकोनॉमिक, एन लिखूंगा नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। ई मतलब इकोनॉमिक एक्टिविटी, एन मतलब non economic activity. Fast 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 करेंगे, बहुत मजा आएगा। और कल क्या होने वाला है मैं आपको बता देता हूं। कल हम लोग क्या करने वाले हैं, कल हम लोग एक जर्नी पर जाने वाले हैं जहां पर हमको दो से तीन दिन लगेंगे, ठीक है। हम लोग को ट्राई करना है कि हम लोग दो दिन में खत्म कर दें। अगर हम लोगों ने दो दिन में खत्म कर दिया, एक सौ बीस एमसीक्यूज चैप्टर नंबर टू की तरफ जाने वाले, जहां पर थ्री यूनिट्स हैं, डिमांड है, सप्लाई है, कंज्यूमर बिहेवियर है। कल हम लोग एक दूसरी जर्नी पर जाने वाले हैं जहां पर एक सौ बीस एमसीक्यूज हम लोगों को करने हैं, ठीक है। हम लोगों ने कल छियालीस एमसीक्यूज किए थे, आज हम लोगों ने इकतीस प्लस मतलब ये इतने सारे हैं तो करीबन चालीस पकड़ ही लो ना, मतलब ये भी तो उसमें कंसिडर ही किया जाएगा, ठीक है। तो चालीस पकड़ ही लो। तो कल छियालीस किए थे, आज करीबन इकतीस किए हैं। तो कल हमको साठ प्लस साठ अगर दो दिन में कर दिया तो बहुत मजा आ जाएगा। अदरवाइज हमको यहां पर एटलीस्ट ढाई दिन में तो कंप्लीट करना ही है, या फिर, या फिर ढाई दिन में कोई भी हालत में कंप्लीट करना है। सो, कल से तीन दिन होने वाला है, फिर अपन bck chapter number two करेंगे, उसके बाद फिर उसके बाद bck chapter number two. Getting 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 चलेगा ना? बहुत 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 एफिशिएंट रहना है। कल तो कोई मिस ही नहीं कर सकता है। और कल जो है सारे बच्चों को कहना, जिसने आज अगर मिस किया भी होगा ना, कल सारे बच्चों को कह देना कि भाई कल तो मिस मत करना, क्योंकि demand forms the major part of your exam portion. Second chapter से बहुत सारे सवाल आने के चांसेस होते हैं, बहुत सारे सवाल, ठीक है। यस, चलिए, cooking of the food by home maker, non economic activity. डब्बा वाला picks up the food from the home and delivers to the office, वो काम करता है डब्बा वाला, डब्बा वाला इकोनॉमिक एक्टिविटी। ये मेरा फेवरेट क्वेश्चन है डब्बा वाले का, ठीक है। यस, इस पर मैं जनरली सवाल पूछता हूं। Playing of piano as a hobby, hobby hobby hobby, अरे मजा के लिए बजा रहे हैं, ठीक है, ठीक है, मजा आ रहा है इसलिए बजा रहा है वो, ठीक है। Pianist in the band, band में है ना तो वो काम कर रहा है, उसको उसका पैसा मिलेगा, इकोनॉमिक एक्टिविटी। म्यूजिक कंपोजर फुकट में नहीं करता है, आज हॉबी नहीं, म्यूजिक कंपोजर है, उसका वो प्रोफेशन है, economic activity.
Elder sibling assisting the younger one in studies, non economic activity, ठीक है। बड़ा भाई छोटे भाई को पढ़ा रहा है, बड़ा भाई छोटे भाई को पढ़ा रहा है, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी, ठीक है। Giving private tuitions, economic activity. मैं बेटा बचपन में, बचपन में मैं प्राइवेट ट्यूशंस लेता था, मैं बचपन में मतलब थोड़े साल पहले, ठीक है। मेरे, मेरे करियर की शुरुआत प्राइवेट ट्यूशन से शुरू करी थी, फिर एक अच्छे इंस्टीट्यूट, फिर ऑनलाइन, पूरे इंडिया में आज, ठीक है, पूरे इंडिया में, इंटरनेशनल, नेपाल में भी, ठीक है, यस। तो यहां पर देखिए shopping, shopping is an economic activity, OTP देना पड़ता है, पैसा लगता है बेटा, ठीक है। Cycle repair shop economic activity, ठीक है। Ice cream vendor economic activity, exercising in park non economic activity. Park में फुकट में है ना भाई, पार्क में जाकर एक्सरसाइज कर रहे हो, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी होगा, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी, ठीक है। Fitness trading economic activity, volunteering at old age home non economic activity, employment in the charitable, ये इंपॉर्टेंट है, यहां पर सवाल आएगा, यहां पर गलत हो सकता है, इकोनॉमिक। काम कर रहे हो, उसको नौकरी लगी है non not for profit concern में, उसको नौकरी लगी है चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन में, वो नौकरी कर रहा है वहां पर, भले ही वो इंस्टीट्यूट नॉन प्रॉफिटेबल है लेकिन वो वहां पर काम कर रहा है, उसको एक्सपेक्टेशन है कि उसको कुछ ना कुछ मिलेगा, सैलरी वैलरी पैसा वैसा, ठीक है। लॉन्ड्री शॉप इकोनॉमिक एक्टिविटी, हो गया हो गया हो गया, खत्म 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 खत्म। दैट्स अमेजिंग गाइस। आज हम लोगों ने दोबारा यहां पर एक चैप्टर को कंप्लीट कर दिया है बच्चा party, and this is absolutely amazing. तो कल हम लोग करने वाले हैं डिमांड। आज हमारा bck chapter 1 हो गया है। हम लोगों ने यहां पर क्या क्या देखा, फटाफट से मैं आपको रिवाइज करवाता हूं। क्या क्या देखा, revise, summary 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 summary, important important things, ठीक है। आपको क्या करना होगा, आपको business activity, non business activity को बहुत अच्छे से करना होगा, economic activity, non economic activity बहुत अच्छे से करना होगा, sole proprietor, LLP, partnership, then, uh, private company, public company and HUF, इसको अच्छे से करना होगा। ये बहुत ही सिंपल है, आप लोगों को सारे के सारे टेबल्स कर देना जो हमने पढ़े थे, ठीक है, वो कर लिया, खत्म। फिर उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, employment profession, employment profession and business, ठीक है, ये करना है। आ, बाकी तो बच्चा पार्टी कुछ नहीं था, बाकी बहुत ही आसान आसान सवाल पूछे गए थे, बहुत सिंपल टाइप के सवाल पूछे गए थे। हम लोगों ने यहाँ पर not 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 not, incorrect incorrect, not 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 not, incorrect incorrect, ठीक है, ये सब कुछ कर लिया है, ठीक है। ओके, कितने आसान चैप्टर है भैया, कितना आसान चैप्टर है, मतलब मजाक हो गया है, ठीक है, मजाक हो गया है, ठीक है। So we are done with this everyone, बहुत मजा आया है आप लोगों के साथ। जाने से पहले बच्चा पार्टी लाइक वाइक जरूर कर कर जाना, और आपसे कहना चाहते हैं कल का सेशन मिस मत करना भैया, कल का सेशन बड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट होगा। कल अपना टारगेट अपने को कंप्लीट करना है, 60 plus 60, can are you ready for it guys? 60 plus 60 करने के लिए 60 MCQ, 60 MCQ अगर हो गए ना भाई, मतलब मजा आ जाएगा, नेक्स्ट लेवल मजा आ जाएगा। 2 दिन में कंप्लीट कर दिया तो मैक्सिमम पार्ट कवर होगा कल।
मैक्सिमम पार्ट, ठीक है। तो बच्चा पार्टी जाने से पहले इतना ही कहना चाहेंगे, अभी तो और मजा आने वाला है यार। अगर यहाँ पर 600 एमसीक्यूज कर देंगे हम लोग 15 दिन में तो भाई तोड़फोड़ हो जाएगा। बाद में 1400 एमसीक्यूज हम लोग प्लस में करने वाले हैं, ठीक है। 1400 एमसीक्यूज, मजाक होने वाला है, मजाक, ठीक है। सो बच्चा पार्टी यहाँ पर देख सकते हो, किसी को भी अगर कोई भी Subscription लेना है तो आप लोग जा सकते हो वेबसाइट पर, आप लोग आपका गोल सिलेक्ट कर सकते हो। मैंने यहाँ पर सिलेक्ट किया ca foundation, और फाउंडेशन को सिलेक्ट करने के बाद आपके सामने यहाँ पर ऑप्शन आएगा गेट Subscription का। अरे ये क्या हो गया, हाँ गेट Subscription का ऑप्शन आ गया, जी हाँ। यहाँ पर क्लिक कर सकते हो। यहाँ पर लाइट प्लस एंड आइकॉनिक है, लाइट में only and only test series, लेकिन प्लस एंड आइकॉनिक में आपको यहाँ पर आरटीपी एमटीपी बैच मिल जाएगी, आपको यहाँ पर हमारी 900 MCQ टेस्ट सीरीज बैच मिल जाएगी, ठीक है। यहाँ पर मिशन सक्सेस मिल जाएगा, यहाँ पर एकाग्रता मिल जाएगा, everything over here in this plus and iconic you will get it. Yes, यहाँ पर इंडिया के बेस्ट एडुकेटर्स पढ़ाते हैं, interactive live classes, structure course and PDF and live test and quizzes and iconic में कुछ चीजें मिलती है एक्स्ट्रा, जैसे कि mentorship, printed study material and doubt solving. Guys you can just check it out over here. DAGA10 इस कोड का आप लोग कर सकते हो इस्तेमाल, D A G A one zero, यहाँ पर इसको अप्लाई अगर करोगे तुम लोग तो तुमको मिलेगा यहाँ पर मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट आप लोगों को मिल जाएगा। जाने से पहले बच्चा पार्टी लाइक वाइक करके जाना, ठीक है। यहाँ पर देखना बच्चा party, here you can just check it out, आपको यहाँ पर मिलता है मैक्सिमम। ओ my God, आप लोगों के लिए खुश खबर, 2 मंथ्स का Subscription मुझे यहाँ पर नजर आ रहा है, जो कि पहले नहीं हुआ करता था। सो 2 महीने का Subscription शायद आपकी स्पेशल डिमांड पर आ चुका है। यहाँ पर आठ हजार सौ रुपए में आपको दो हजार, दो मंथ का Subscription मिल रहा है, 3 मंथ्स का Subscription ten thousand three fifty, six months thirteen thousand fifty, twenty four months twenty two thousand nine fifty. Iconic के डिटेल्स भी आपके सामने यहाँ पर है, और आइकॉनिक में भी 2 मंथ्स का Subscription आ चुका है। That is really amazing. So iconic का 2 मंथ्स का Subscription 14,400। लाइट अगर देखते हो तो लाइट आपके सामने, लेकिन यहाँ पर सिर्फ टेस्ट सीरीज होती है, यहाँ पर बैच अटेंड नहीं कर सकते हो कोई भी, सिर्फ टेस्ट सीरीज होगी, ठीक है। You can go for the combo Subscription as well. I would recommend to definitely go for the combo Subscription. 44,550 में आपका फाउंडेशन इंटरमीडिएट दोनों भी कंप्लीट हो जाता है। This is absolutely amazing, जहां पर 12 सब्जेक्ट्स आपकी कंप्लीट हो जाएंगे, right. So guys, you can use my code, that is DAGA10, D A G A one zero is the code, and इसको लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला। Yes everyone, you will get the maximum possible discount, right? Yes, चलिए, so thank you so much everyone. मिलते हैं हम लोग हमारे अगले सेशन में शाम को 4 बजे, प्लस वाले रात में मिलेंगे 8 बजे। Till that, bye bye, tata.